कॉंग्रेस के रास्ती अध्यक्ष राहूल गांधी के 49 जनम दिवस पर नगर के सालवन बार पर पार्टी कारेकरताओं ने कारेकरम कायू चंग किया कारेकरम की अध्यक्षता परदेश महास्चीव शम्शेर सिंग गोगी ने की इस कारेकरम में जहां एक और के काट कर पार्टी अध्यक्ष को जनम दिन की बधाई दी गई वहीं दूसरी और आने वाले विधान सबाचुनाव में कॉंग्रेस को विजई बनाने के लिए संकल्प लिया गया परदेश महास्चीव सम्शेर सिंग गोगी ने कहा कि राहुल गांधी एक सूझवान और अच्छी सोच के नेता है उनके पास देश की समश्याओं को समापन करने के लिए परयाप्त वीजन है उन्होंने परदेश में आगामी विधान सबाचुनाव के लिए कारेकरताओं को युध स्तर पर जूट जाने के अपील की है उन्होंने कहा कि परदेश की सरकार जन विरोधी फैसले लेकर जनता को परशान कर रही है और जनता आने वाले समय में उनसे छुटकारा पाने के लिए कॉंग्रस के पक्ष में मतदान करेगी इस असर पर पुर्व चेर्मेन सुर्जीत राणा कैप्टन ताराचंद रिचपाल राणा वे अन्य कारेकरता मोजूद रहे कॉंग्रस के जक्ष माननीये श्री राउन जांदी जी का जनम दिन है और सभी कारिये करताओने असंद में उनका जनम दिन आज मनाया है केप काटके जनम दिन की जो खुशी का जार किया है और सब को लटू बांटे गए और अपने परमात्मा से कामना की है कि उनका अच्छा स्वास्ते हो नंबी उमर हो और वो इस देश की बलाई में आगे बढ़ चड़के इसा लें और कांगर्स पार्टी को भी आने वाड़े समय में मजबूत करके इंदुस्तान पर राज करें यही संदेश है कि राख इमानदारी से कारिये करता काम करें और जं-जं तक पहुंचें अपना जो रावल जी का संदेश है उसको हर व्यक्ति तक पहुंचाएं और आने वाले जो अर्याना का असेंप्ली लेक्शन है इसमें जीज दर्ज करके राउल गंदी को तोफा दिये